Hello दोस्तों, स्वागत है आपका bihar civil court प्रतियोगिता परीक्षा के प्रैक्टिस सेट चौदह में। इससे पहले मैं कुल तेरह वीडियो प्रैक्टिस सेट के जो हिंदी विषय और हिंदी व्याकरण विषय से बनने वाले प्रश्नों के ऊपर आधारित थे अपलोड कर चुका हूं। अगर उन वीडियो को अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उन सभी वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप जाके वे सभी वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज हम नए प्रश्नों के साथ शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। तो लेते हैं पहले प्रश्न को। आप देख सकते हैं यहाँ दिए गए शब्द का आपको विलोम शब्द चुनना है, जिसमें आपको व्योम शब्द दिया गया है, इसका विलोम शब्द चुनना है। आपके सामने चार ऑप्शन है, ए राजा, बी आकाश, सी धरा, डी पक्षी। आपको इसमें से सही ऑप्शन बताना है कि व्योम का विलोम शब्द क्या होगा। कुछ सेकंड का समय लीजिए और इसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। तो चलिए इसके उत्तर को देख लेते हैं। व्योम का पर्यायवाची शब्द होगा आपका धरा। व्योम का अर्थ होता है आकाश, गगन। इस तरीके से देखें तो विलोम शब्द आपका धरा ही होगा। तो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथ में बने बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा ताकि ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो लगातार आपको मिलती रहे। तो चलिए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। माँ ने डांट कर मुझसे डैश यानी खाली स्थान। ऑप्शन आपके सामने है ए नाचा, बी खाया, सी पूछा, डी भागा। तो इस खाली स्थान में क्या उपयुक्त शब्द आएगा इस ऑप्शन में से वो आपको बताना है। तो सही उत्तर बताने का प्रयास करें। तो माँ ने मुझे डांट कर मुझसे पूछा, तो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। पूछा आपका सही जवाब होगा। तो यह आपके दूसरे प्रश्न का उत्तर था। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दिए गए शब्द का विलोम चुनना है। यहाँ आपको सामान्य दे रखा है, सामान्य का आपको विलोम बताना है। तो यहाँ आपके सामने चार ऑप्शन है, ए विशेष, बी आम, सी सामने, डी अन्य। इनमें से जो भी सही ऑप्शन है वह आप इसका उत्तर दे सकते हैं। इसका उत्तर सोचिए और देने का प्रयास कीजिए। इसके बाद फिर मैं आपको इसका सही उत्तर बताता हूँ कि क्या होगा, उससे मिलान करके आप अपने उत्तर का मूल्यांकन कर सकते हैं। इसका जो सही उत्तर होगा आपका होगा विशेष। सामान्य का विलोम शब्द विशेष होगा, यह आपका सही उत्तर है। तो चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। दोस्तों इस चैनल पे आपको लगभग सौ से अधिक हिंदी विषय पर आपको वीडियो देखने को मिलेगा, जिसमें हम प्रैक्टिस सेट लगभग सौ प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेकर आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथ में बने बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके, ताकि आप एग्जाम में अपने लिए स्थान बना सके। तो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को।
दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। ऑप्शन है आपके सामने, यहाँ आपको स्वर्ण शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन आपके सामने है ए कंचन, बी सुमन, सी करी, डी नीरद। इसका सही उत्तर सोचिए और देने का प्रयास कीजिए। चलिए इसके सही उत्तर को भी देख लेते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं जल्दी जल्दी आपको बता रहा हूँ तो आप चाहें तो इसको पॉज करके आप आंसर को दे सकते हैं और फिर मिलान कर सकते हैं। तो चलिए इसका सही उत्तर देख लेते हैं क्या होगा। इसका जो सही उत्तर होगा आपका होगा कंचन। स्वर्ण का जो पर्यायवाची शब्द होगा वह कंचन होगा, क्योंकि स्वर्ण को कंचन भी कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। सीता के लव और कुश दो बेटे थे, तो बेटे शब्द के स्थान पे हम क्या प्रतिस्थापित करें कि यह वाक्य फिर भी सही रहे। तो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, ए प्यारे, बी तनया, सी वत्सला, डी तनय। तो आपको बताना है इसका क्या सही उत्तर होगा। अगर हम इसके उत्तर को देखें तो आपका जो डी ऑप्शन है तनय, यह बिल्कुल सही होगा। हम बेटे के स्थान पर अगर तनय को भी रखें तो यह वाक्य शुद्ध होगा। तो बेटे के स्थान पर प्रतिस्थापित शब्द आपका डी ऑप्शन तनय बिल्कुल सही है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो वह जान हथेली पर रखना, जो मुहावरा है, इसका अर्थ सही सही व्यक्त करता हो। तो आपके सामने चार ऑप्शन है। ए सुविधाजनक कार्य करना, बी जान को हथेली के ऊपर रखना, सी जीवन को संकट में डालना, डी जान कीमती है। इन चार ऑप्शन में से क्या इस मुहावरे का अर्थ होगा यह आपको बताना है। तो पढ़िए, समझिए, फिर इसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। इसके बाद मैं आपको इसका सही उत्तर बताऊंगा, उस उत्तर से मूल्यांकन आप कर सकते हैं। अगर आपके हम हमारे दिए द्वारा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अगर आपके द्वारा दिए गए आंसर से मिलान खाता है, वो जवाब जो हमारा उत्तर है वह मिलान खाता है, तो यानी आपकी तैयारी अच्छी है। अगर आपके मिस्टेक या गलती ज़्यादा हो रहे हैं तो आपको और तैयारी करने की आवश्यकता है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इस पर लगभग सौ से अधिक प्रश्न यानी कि सौ से अधिक तरह के प्रश्नों को आपको सॉल्व करने का अभ्यास हो जाएगा, क्योंकि सौ से अधिक वीडियो मैं अपलोड करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो सके, क्योंकि हिंदी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपको आपके एग्जाम में आपकी आपको स्थान प्राप्त कराने में। तो हिंदी चूँकि पैंतीस नंबर का पूछा जाएगा तो हिंदी बहुत ही अनिवार्य हो जाता है। तो हिंदी को सही ढंग से और बहुत ही आसान विषय है जिससे आसानी से नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ध्यान से इस विषय को पढ़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपकी तैयारी कराने में आपकी सहायता कर सकूं।
तो छठा प्रश्न आपका यह है कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो जान हथेली पर रखना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता हो। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, ए सुविधाजनक कार्य करना, बी जान को हथेली के ऊपर रखना, सी जीवन को संकट में डालना, डी जान कीमती होना। उम्मीद है आपने सही जवाब सोच लिया होगा और दे दिया होगा। तो चलिए इसके सही जवाब को देख लेते हैं। आपका जो सी ऑप्शन है, जीवन को संकट में डालना, बिल्कुल सही जवाब है। आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। दिए गए शब्द के दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। यहाँ महादेव शब्द है, उसका आपको पर्यायवाची शब्द बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन है, A Brahma, B Krishna, C Vishnu, D Shankar. Mahadev शब्द के पर्यायवाची शब्द आपको बताने हैं। तो इसमें समय लेने की कोई आवश्यकता और देने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए सीधा इसके उत्तर को देख लेते हैं। ये आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी शंकर। उम्मीद है आप लोगों ने भी बिल्कुल सही जवाब दिया होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ए विध्वंस विध्वांस, बी विध्वंस, सी विद्वांस, डी विध्वंस। आपको इसका सही उत्तर बताना है। उम्मीद है आपने सही उत्तर सोच लिया होगा। तो चलिए आपको सही उत्तर बताता है इसका क्या उत्तर बिल्कुल सही होगा। आपका डी ऑप्शन जो है विध्वंस बिल्कुल सही उत्तर है। उम्मीद है आपने भी यही उत्तर दिया होगा। तो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसे जीता न जा सके। ऑप्शन है आपके सामने, ए अजर, बी अविस्मरणीय, सी अजय, डी अनंत।